परवल की sukhi sabji बनाते हैं बिना लहसुन प्याज के, जो बनाने में बहुत आसान है, खाने में बहुत स्वादिष्ट लगेगा। सबसे पहले अढ़ाई सौ ग्राम परवल को थोड़ा सा घस के चार भाग काट लिए हैं। कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल यहाँ पर मैंने दो चम्मच डाला है, आप चाहे तो थोड़ा सा कम भी या ज़्यादा डाल सकते हैं। परवल डालकर चार से पाँच मिनट तक मीडियम आंच पर इसे फ्राई करेंगे। इसका कलर चेंज हो जाएगा, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा तो हम लोग आगे का मसाला डालेंगे। ये बिना लहसुन प्याज का sukhi sabji है जो बनाने में बहुत आसान है, खाने में बहुत स्वादिष्ट लगेगा। कुल मिला के देखिए तीन से चार मिनट बाद परवल का कलर ऐसा हो गया है। अब दो मिनट तक और पका लेते हैं। अब देखिए पाँच मिनट तक परवल को फ्राई करने पर इसका सॉफ्टनेस थोड़ा हो गया। इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा क्रश करके डाले हैं। एक छोटा चाय चम्मच जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर डालकर थोड़ी देर तक इसे चला लेंगे। कुछ सेकंड तक ही चलाएँगे। पाँच से छः सेकंड तक चलाने के बाद इसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक स्वादानुसार डालें। नमक डालकर थोड़ा देर चलाते हुए उसके बाद ढक्कन बंद करके तीन से चार मिनट तक हम लोग पका लेंगे। ऑलमोस्ट परवल पक ही गया है। इसे थोड़ा सा और पकाने, पका देते हैं। ढक्कन बंद करके तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। चार मिनट हो गया है। देखिए परवल की sukhi sabji बिल्कुल रेडी हो गया है और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। आप अपने मनपसंद डिश के साथ इंजॉय करें। ये बनाना बहुत आसान है, बहुत कम समय में ये बनकर रेडी हो गया है। बिना लहसुन प्याज की ये सब्ज़ी की रेसिपी बहुत अच्छी है, आप लोग ज़रूर इसे एक बार ट्राई करके देखिए। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कर दे। Thanks for watching.